हलो और वेलकम फ्रेयर्स आज की ये वडियो माइक्रोशाप एक्सेस की है और ये 2007 वर्दन यूज करना हूँ मैं और आज की ये वडियो में हम जानेंगे कि कुछ इस तरह का अगर हमें बनाना हो तेवल जिसमें की पुल मिला कि कितने आइटम हुए, तो यहां प्यार है, और फिर price total देखी जिए, count कर दीजे, यह addition पुरा price total जो है, करके यहां प्यार है, और यहां पर unit का भी total आ रहा है, कि कितना unit है, चीक है, तो इस तरह का तुछ बनाना हो, तो हम कैसे बना सकते हैं, तो चलिए यह start करते है, सबसे फ़ले क्या करना है, create पे click करेंगे, जैसे create पे click करेंगे आप, तो आपको दिखाए पड़ेगा यहां table, चीक है, आप table design करना चाहते है, यह table पे click भी कर सकते है, तो चलिए इसना table design करते है, यहां पर आगा table design कर, अब यहां पर मैं करता हूँ employee ID, employee का है detail लेते है आप यहां पे कुछ और भी कर सकते हैं, अब इसे रखेंगे हम auto number, क्या रखेंगे auto number, तो यहां पर आप आप देख सकते हैं, यहां पर आपको auto number बिल जाएगा, यह auto number रखेंगे, और इसको बना लेते है primary key, तो यही हमारी primary key है, यह right click करके आप इसे primary key बनाएगे, अब employee ID यहां पर employee name रखेंगे, तो यहां पर कर दिया है, मैंने employee name, और इसे text data type रखेंगे, फिर यहां पर जैसे ही आएंगे, तो यहां पर item name करेंगे, तो यहां निका मैंने item name, और फिर यहां पर हम करेंगे unit, चिक है, तो चुकि unit हमें करना है, लेकिन इसे भी पहले हमें price देना प्राइस जेडिये और excell King on the पाध्रियु अब यहां यूनिट पर लेते हैं अपई अब यहां पर इसे बना दिया नमबर और फिर यहां बना देंगे डबल, तो यहां पर लिखा D, तो D प्रेस करने से यहां से drop bound से यहां चूज करते हैं, यहां आप ही जाए, इतना कर लिए हमने, अभी हम इतना ही रखते हैं, और यहां से view पे कर दें, view पे क्लिक किया, तब यहां से yes कर दिया, अब यह table 2 है, आप अपने मुखाविकिस को कोई भी नाम देश, no problem, यहां पर आ गया, अब यहां पर employee की detail कर दिया, यहां तब यहां पर item name में डाल देता हूं, इनके जिन्में है keyboard, तो यह keyboard दे दिया हमने, और price, keyboard की प्राइस है, वो है 320, एक की है, ठीक है, अब यहां करता हूगा, ओके, और इनकी जिम्मदारी है mouse की, और यहां पर mouse का दिया में, और यहां पर mouse यहां यहां पर दो सो mouse अविलेबल है, ठीक है, फिर यहां करता हूँ, जारेका, तुस तरीके से, और इनके जिन्में है, LED, LED monitor कर देता है, LED monitor, ठीक है, यह LED monitor कर दिया में और यहां पर एक LED monitor है 13,400 रखेंगे और ऐसे-एसे 20 LED monitor इनके पास आगे कर देता हूँ अरे शिफ्ता इनके पास है LCD monitor ठीक है और ऐसे-एसे 18 LCD monitor इनके पास है ठीक है और जिसकी price इतनी है इस यहां पर देखेंगे यहां कर देता हूँ 70,700 रखेंगे तो यहां है किसी तरह से और गी employees हो सकते हैं आपके लाइपन आपके लाइपन आपके देता हूँ और यहां पर कर देता हूँ wireless keyboard इनके पास wireless keyboard और ऐसे-ऐसे wireless keyboard हैं इनके पास 50 wireless keyboard है जिसकी एक की price है 70,700 रखेंगे और जिसकी है तो यह इस तरही किसे करेंगे हमने और भी आप add कर सकते हैं अब हम यहीं page का total करना सिखेंगे यहीं के total आजाएगा कांट करिले की सा तो जिसकी है यहीं普ने है यहां क्लिक साथ है फिर यहां पर आते हैं और इनका भी टोटल कर लेते हैं तो यहां पर आता हूं तो यहां पर आप देख सकते हैं यह कितने यूनिट्स हैं इनको count यह करेगा ठीक है अब यह 1,2,3,4,5 यह जो rows है वो 5 rows है लेकिन अगर आप यहां count लगाते हैं तो यह rows को count करेगा ठीक है तो इसी लिए यहां पर आपको count नहीं लगाना होगा कोई और formula like sum हम use करेंगे ठीक है तो यह sum कर दिया हमने तो यह दोसर चौरांदे आगया अ सकते हैं आप ठीक है तो आई होप की बात आपके समझ में आ रही होगी कि यह मैंने कैसे किया है लो प्रॉप्लों ओके लग इस तरीके से यह बन जाएगा और यहां से color ज्यादा बहतर नहीं है मुझे लगता है यह सही रहेगा तो यह इस तरीके से यह table में ही दिखाई सकते हैं